सब के मन के अंदर विचार होगा हमें कहां पहुंचना है, कैसे पहुंचना है, किस साधन से जाएंगे, गाड़ी से जाएंगे, रेल से जाएंगे, बाई एर जाएंगे, सब का अपना अपना लक्ष है, दो-तीन दिन पहले सब कुछ टारगेट फिक्स कर लिया, फिर आपने यह सोचा कि मेरा दो गंटे का समय लेगेगा, मेरा दस मिनिट का लगेगा, मेरा च्छे गंटे लगेगा, मेरे दो दिन लगेगे. इस परकार से सारा सब कुछ मैनेज किया फिर मैनेज करते हुए फिर रास्ता, रास्ते के उपर चलते हुए फिर जो लोके संदी गई, वहां ढूंडा, वहां पहुंच गया अफसी दे उसी परकार से ये रास्ता है कि आपको ये तै करना पड़ेगा मैं एक दिन में पहुंचाऊंगा मैं छे महीने में पहुंचूंगा मुझे दस साल में पहुंचना है लेकिन उसमें थोड़ी सी एक और अरचना आजाती है हमें ये भी नहीं पता कि हमारी आयू कितनी है क्योंकि परतेक जीव कि अगर सो वर्स कि आयू हो तो उनिर्धारित कर ले मुझे इतने भीश वर्स यहां लगाने है दस वर्स यहां न लगाने है अगले स्वास का भी नहीं पता कि अगला स्वास आएगा नहीं आएगा क्या होगा क्या नहीं होगा कैसे होगा मैं कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा कि हम टार्गेट बना लें कि 60 की वर्ष अभी मैं आ रहा था रास्ते में एक ने कहा कि जी मैं तो बस रटाइर्मेंट हो जाऊं रटाइर्मेंट होने के बाद ना बस मैं तो आश्रम में ही रहूंगा आपके पास सेवा कामों का दे देना मैंने कहा अरे आपने तो आपकी उमर का पता कर लिया कितने वर्ष जीओगे कि नहीं जी ऐसी बात तो नहीं है फिर आप अभी से कैसे भैसला कर सकते हो कि आप रेटार्मेंट के तक रहोगे या नहीं रहोगे हमें तो ये भी में नहीं मालूम अगला स्वास आएगा या नहीं आएगा आपने तो काल को जीत लिया कि नहीं जी मैंने तो नहीं जीता और बिना काल को जीते कोई जीओ ये कैसे बता सकता है मैं कितने दिन जीओंगा इस दर्ती के उपर मेरे कितने सांस बाकी हैं इस दर्ती के उपर कितना समय लगाना है मुझे दर्ती के उपर तो जब जीव को यही मालूम नहीं कि मेरे दस साल बाकी हैं दो साल बाकी हैं दो दिन बाकी हैं तो वो फिर किस परकार से इसको मैनेज करे तो हमारे रिशी मुनियों ने, मेरिशियों ने, संतों ने, रिशी मेरिशियों से उपर होते हैं, संत, क्योंकि जो रिशी मेरिशी होते हैं, वो एहंबर मासमी तक चले जाते हैं, वो निजोत निरंजन तक भी चले जाते हैं, वो खुद तक सोहम तक भी चले जाते हैं, लेकि से आगे नहीं जा पाते ये स्तीतियां होती हैं ये चड़ाईयां होती हैं जब जीव चड़ता है तब एसास होता है जब आप अपने को देखने लगते हो आईने की तरह से कुछ बहुत सादक हैं जो परियास करते हैं कि मैं खुद-खुद को देख रहा हूं मैंने कहा भी आई बाकिया भी तो बहुत आगे जाना है ये तो रास्ते हैं मन्जिल नहीं है ये तो चलते जाएंगे लेकिन बड़ी साउधानी के साथ अगर आपको ऐसास होने लगे कोई आ रहा है कुछ दिखाई दे रहा है कुछ गटनाएं होने वाली हैं साउधानों जाना चाहिए एक रुकावट पैदा ना कर दे समादी में रुकावट ना जाए क्योंकि ये सवाल जीव के अंदर चलते रहते हैं और जब जवाब क्या होता है कई बार कि सवाल भी हम खड़े करते हैं और मन-मर्जी के अनुसार हम अपने उत्र भी स्वें ही चुन लेते हैं और जब मन-मर् बहुत बड़ी परेशा नहीं हो जाती है क्योंकि मन के अनुसार अगर ये सब चीजें चलेंगी आद्यातम कहां रहेगा मन को क्या चाहिए मन को तो सुक्सुई दाएं चाहिए मन को तो अच्छी चीजें चाहिए मन को तो अच्छा अच्छा खान पान चाहिए मन को तो सान उस्तूष्ट करते रहे, मन को ही पालते रहे, तो फिर मन के अंदर जितना भी कमिया है, जितना भी खेल है, ये करम संसकार जुडते जाएंगे, और करम इकठे होते जाएंगे, हम आगे बढ़ते जाएंगे, जीवन पीछे छूटता जाएगा, आद्या तम से दूर भागते जाएंगे, क्या हाथ लगेगा, हाथ कुछ नहीं लगेगा, जो साथ में है वो भी खो देंगे, जो पास में है वो भी खो देंगे, जो लेके आये थे वो भी खो देंगे, जो लेने के लिए आये थे वो भी छूट जाएगा, जब हमारे पास कुछ नहीं होगा, उपर कौन प उसके नाम के ताकत की चलती है जो आपने भक्ती की वो चलता है जो आपने परियास किया वो चलता है जो नाम रटा वो चलता है जो आपने धरम के लिए जितना भी कोशिश की जितना आत्वेर मारे जितना आपने इकठा किया जितना आपने परियास किया वही वहां तक चलता ह सानसारीक चीजें वहां नहीं चलती, वहां सानसारीक वस्तूओं को कोई नहीं पूचता और वहां केवल करम का खेल चलता है, किसने क्या करम किये हैं, वहां शरीर नहीं देखा जाता, वहां धरम नहीं देखा जाता, वहां मजब नहीं देखा जाता, वहां जातियां नहीं द देवता हैं, हमारे इष्ट हैं, शीव हमारे इष्ट हैं, तो मुसल्मानों का न्याय नहीं करेंगे, ये भरम की बाते हैं, सब कुछ मालिक जब वही है, सब कुछ करता धरता वही है, जब ये नहीं कि वो विश्णु जी हमारे देवता, वो मुसल्मानों का पालन पोसन नहीं करेंगे वो हमारी द्यलक्षमी हमारी माता है देवी है वो उनको धन नहीं देगी यह बहुत बर्मित करने वाली बाते हैं बहुत फसा देने वाली बाते हैं बहुत उल्जा देने वाली बाते हैं यह धरम धरम यह नहीं है जो हमें बतलाया गया है जो हमें शिखाया गया है ज नंतों के अंदर भी नहीं है। ये बिलकुल विपरीत बाते हैं, गुमा फिरा करके अपने नूसार ढाली गई बाते हैं, अपने फाइदे के लिए इस्तेमाल की जने वाली बाते हैं, अपने लालत के अनुसार इनको इदर उदर बठका दिया जाता है, गुमा दिया जाता है, ऐस्थिर कर दिया जाता है और अपने अनुसार इनका परिणाम सिद्ध करने की कोशिश करते रहते हैं ये लोग वो नहीं जो आप सोचते हो, ये लोग वो हैं जो आप से भी थोड़ा नीचे हो सकते हैं, क्योंकि आप इमानदारी के साथ काम करते हो, धरम के साथ काम करते हो, नयाय के साथ काम करते हो, सच्चाई के साथ काम करते हो, मैनत के साथ काम करते हो, अच्छा बुरा तक करके काम करते हो, चीटी तक को भी कस्ट नहीं होने देते हैं, छोटे-छोटे जीवों का ध्यान रखते हो, गरीबों की मदद करते हो, जो रोगिया हैं उनके मदद करते हो, प्रेशान लोगों की मदद करते हो, लेकिन इन लोगों की आत्माएं मर चुकी होती हैं, इनको फरक नहीं पड़ता, ने किसी के कश्ट से, ने किसी के दर्द से, ने किसी के दुख होने से, ने किसी के पैदा होने से, ने किसी के मरने से, कोई फरक नहीं पड़ता, लेकिन ये भी नहीं कि ये फरक अगर ब्रह्म ज्यान होगा तो भी फरक ना पड़ो, लेकिन ज्यान भी नहीं ह हाँ इनके अगर कुछ हो जाए तो बहुत फर्क पड़ता है अगर इनके नहीं हो और किसे के हो तो अंदर से खुशी होती है तो ग्यान भी कैसे कहें एक तो ये अरतमान लिया जाए कि इनको ब्रह्म का ग्यान हो गया है तो क्या फर्क पड़ेगा कुछ भी नहीं शरीर का क्य है आता जाता रहता है कश्ट होता है चला जाता है तूटता है फूटता है ये तो रोगी है आएगा जाएगा क्या होता है शरीनों से लेकिन ये भी नहीं है मसला कुछ और हो जाता है अंदर का जो खेल होता वो कुछ और होता है बाहर का जो खेल होता वो कुछ और होता है तो के और जो करणी रहनी एक होने लगे कि जो बोल रहे हैं वो जो कर रहे हैं वो और जो चरितर है उसके अनुसार ये तीनों चीजें एक साथ एक जैसी होने लगेंगी तो मानव का जिवन महा मानव की और बढ़ने लगेगा